Welcome to trending economics. आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं गर्म मुद्रा यानी हॉट मनी। सर ये क्या बता रहे हैं? नहीं मेरे बच्चे, हॉट मनी एक मनी होती है। तो आइए ये कौन सी मनी होती है इस वीडियो में देखते हैं हम लोग। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। आगे देखिए, हम डेफिनेशन देख लेते हैं जिससे हम समझ पाए कि गर्म मुद्रा या हॉट मनी क्या होती है। चलिए, उस मुद्रा को हॉट मनी यानी गर्म मुद्रा कहा जाता है जिसमें वित्तीय बाजार, आप जानते हैं ना फाइनेंशियल मार्केट होते हैं, मुद्रा बाजार जहां पे आप सिक्योरिटी खरीद सकते हैं, शेयर को खरीदते हैं, ठीक है, उसको होल्ड करके रखते हैं, जब उसका प्राइस बढ़ जाता है तो उसको बेच करके प्रॉफिट कमाते हैं, तो वही वित्तीय बाजार होता है ना। में शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति होती है। पलायन मतलब जहां पर वित्तीय बाजार होती है वहां पर ये हॉट मनी तुरंत चली जाती है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है ये हम अभी देखेंगे, ठीक है। अर्थात जिस स्थान पर लाभ मिलने की संभावना होती है या अधिक होती है उसी स्थान पर यह स्थानांतरित हो जाती है। तो ये ऐसी मनी होती, हॉट मुद्रा उस मुद्रा को कहते हैं, ये उस जगह पे चली जाती है जहां पर इसको फायदा दिखाई देता है, ठीक है। अब इसको एक एग्जाम्पल से रिलेट करके देखिए, बड़ा मस-, बड़ा मस्त एग्जाम्पल है, मैं आपको देता हूं। जैसे गर्मी आपको लगती है, ठीक, गर्मी के समय में, और जैसे आप रास्ते से बढ़िया आ रहे थे और बहुत गर्म थे आप, बहुत गर्मी लग रही थी आपको, ठीक है, अभी तक लाइट आ रही थी, पंखा वंखा सब कुछ चल रहा था, लेकिन जैसे आप घर के अंदर बैठते हैं तुरंत लाइट चली जाती है, तब आप क्या बोलते हैं, हाय दैया अब क्या करें, ठीक है। तो आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो आप दौड़े दौड़े घूमते हैं, छत पे जाते हैं, इधर जाते हैं, उधर जाते हैं ना, ठंडी बोतल पीते हैं पानी की, है ना, इधर उधर भागते हैं, और आप वहां पर रुक जाते हैं जहां पर आपको लगता है हाँ यार यहाँ पर ठंडी लग रही है। तो समझ गए, आपको जहां पर फायदा मिला वहां पर आप रुक गए। ठीक वैसे ही हॉट मनी भी होती है, ये उधर उधर भागती रहती है, लेकिन जहां पर इसको फायदा मिलता है वहां पर वो रुक जाती है, ठीक है। तो इसको फायदा कहाँ मिलता है, वित्तीय बाजार में, ठीक है। जैसे आप शेयर खरीदते हैं, बॉन्ड्स खरीदते हैं, सिक्योरिटीज खरीदते हैं ना, उसमें इसको फायदा मिलता है तो वहां पर ये रुकी रहती है, ठीक है, स्थानांतरित हो जाती है, मतलब वहां पर चली जाती है। I hope आप समझ गए होंगे। इसका एग्जाम्पल देखिए, जैसे शेयर बाजार में लगी विदेशी मुद्राएं, तो विदेशी मुद्राएं जो लगती हैं शेयर बाजार में उसमें बहुत प्रॉफिट होता है, ठीक है। गर्म मुद्रा के अंतर्गत निवेशक अल्पकालीन लाभ को ध्यान में रखते हुए वित्तीय परिसंपत्तियों, मतलब जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होती हैं या एसेट्स होती है ना, या प्रतिभूतियों, सिक्योरिटीज, शेयर हो गया, बॉन्ड्स हो गया, इनमें निवेश करते हैं। इनमें निवेश करने से क्या होता है, आपको फायदा बहुत मिलता है, ठीक है। आप ये एग्जाम्पल ले लीजिए, आप शेयर मार्केट में डीमेट अकाउंट बनाइए, ठीक, ट्रेडिंग अकाउंट बनाइए, उसके बाद आप क्या करिए, अ, बहुत सारे शेयर्स खरीद के, अच्छे अच्छे शेयर्स, अच्छी कंपनी के अच्छे शेयर्स खरीद करके होल्ड करके रख लीजिए। कुछ समय के बाद उनको, उनका जो क्या होता है, प्राइस बढ़ जाएगा, अब उसको बेच करके आप फायदा ले सकते हैं। तो आपने जो पैसा लगाया था ना, तो हॉट मनी थी ना, वो पैसा आपको बढ़ा कर दे रही है। I hope आप समझ गए होंगे कि गर्म मुद्रा या हॉट मनी क्या होती है।